Hello all, welcome to my channel PARA Info World. आज हम लोग वीकली करंट अफेयर्स जुलाई 2020 का डिस्कस करेंगे और इस कड़ी का ये Part 2 है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी डेवलपमेंट हुई है पूरे वीक में जुलाई के, ये Part 2 है उस सीरीज़ का। और स्टैटिक GK जो कि इम्पोर्टेंट रहता है हर एक एग्जाम के लिए, वो भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला question, what is the name of campaign launch by Madhya Pradesh government for those who do not wear mask? Madhya Pradesh सरकार द्वारा मास्क नहीं पहनने वालों के लिए शुरू किए गए अभियान का नाम क्या है? तो अभियान का नाम है रोको टोको। सी करेक्ट आंसर है। तो ख्याल में रखिए, रोको टोको मध्य प्रदेश का कैंपेन, ठीक है, रोको टोको मध्य प्रदेश गवर्नमेंट का कैंपेन। तो अभियान के तहत स्वैच्छिक संगठन जो भी वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है वो लोगों को मास्क प्रदान करेंगे जिन्होंने पब्लिक प्लेस पे मास्क पहना नहीं है। तो उसका चार्ज देंगे, लेंगे 20 रुपये प्रति मास्क वो चार्ज करेंगे और लोगों को मास्क पहना, पहन, पहनने को बोलेंगे। तो ये इस कैंपेन की एक्टिविटी है। क्या है? तो रोको टोको एक्टिविटी कैंपेन की एक्टिविटी, वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन जो है, स्वैच्छिक संगठन जो है, मास्क प्रोवाइड करेंगे जो जिन्होंने मास्क पहना नहीं है पब्लिक प्लेसेस पे, 20 रुपये प्रति मास्क रहेगा उसका cost. The Supreme Court recently upheld the rights of Travancore royal family in administration of which temple? Supreme Court ने हाल ही में किस मंदिर के प्रशासन में त्रावणकोर शाही परिवार के अधिकारों को बरकरार रखा है? तो मंदिर का नाम है Shri Padmanabha Swami. D correct answer है। तो क्या नाम है मंदिर का? श्री पद्मनाभ स्वामी। तो केरल के तिरुवनंतपुरम में है ये श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर और लंबे समय से प्रतीक्षित फैसला 13 जुलाई 2020 को दिया गया है। तो इससे पहले केरल उच्च न्यायालय ने, जो हाई कोर्ट है केरल का, आदेश के आदेश ने केरल सरकार को संपत्ति और प्रबंधन सहित मंदिर मामलों पर एक निकाय या ट्रस्ट स्थापित करने का निर्देश दिया था। ठीक है, तो मतलब केरल हाई कोर्ट का आदेश अलग था, जो कि क्या था, केरल सरकार को एक ट्रस्ट बनाने को बोला था संपत्ति और प्रबंधन सहित मंदिर मामलों पर ये चलाने के लिए ये ट्रस्ट का उनको निर्देश दिया गया था। लेकिन हाई कोर्ट ने क्या किया, अभी ये जो है ट्रावनकोर फैमिली का ये एडमिनिस्ट्रेशन को उन्होंने वर्डिक्ट दे दिया है।
With which country India has opened a new trade route recently? किस देश के साथ भारत ने हाल ही में एक नया व्यापार मार्ग खोला है? तो भूटान के साथ नया व्यापार मार्ग खोला है, ए करेक्ट आंसर है। तो 15 जुलाई 2020 को ओपन किया गया ये रूट, और पच-, कहाँ से कहाँ तक है? तो पश्चिम बंगाल में जयगांव और भूटान में पस्का के बीच है। ठीक है, कौन सा कौन सा देखो प्लेसेस है, पश्चिम बंगाल में जयगांव और भूटान का पस्का के बीच है ये रूट, ट्रेड रूट तैयार हो गया है, और जो कि काफ़ी हेल्प करेगा पश्चिम बंगाल में जो भी बिजनेस है उनको और भूटान को म्यूचुअली ये उनको बेनिफिट करेगा। Which Indian is selected as Vice President of Asian Development Bank? किस भारतीय को एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो उनका नाम है अशोक लवासा, बी करेक्ट आंसर है। तो अशोक लवासा कौन है? तो भारतीय चुनाव, चुनाव आयुक्त है, इंडियन इलेक्शन कमिश्नर। और एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है जिसका हेडक्वार्टर है फिलीपींस में, उसके वाइस प्रेसिडेंट ये इनको चुना गया है अशोक लवासा जी को। As per which organization India has recorded the largest reduction in multidimensional poverty? किस संगठन के अनुसार भारत ने बहुआयामी गरीबी में सबसे बड़ी कमी दर्ज की है? तो अभी एक हाल ही में एक रिपोर्ट आया है, वो रिपोर्ट किसका है? तो यूएन का है, यूनाइटेड नेशंस का, सी करेक्ट आंसर है। तो उस रिपोर्ट के अनुसार भारत ने, अ, सबसे ज़्यादा, अ, रिडक्शन हो गया है, सबसे ज़्यादा गरीबी कम हो गई है, ऐसा ये रिपोर्ट का कहना है। तो ये वैश्विक बहुविध गरीबी सूचकांक जो है र-, संयुक्त राष्ट्र की रिपो-, रिपोर्ट के अनुसार हो गया है। ये जो गो-, ग्लोबल मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है, ये यूएन की रिपोर्ट के अनुसार किया गया है, यूएन का रिपोर्ट है ये। और 2005, 2006 और 2015, 2016 के बीच, मतलब 2005, 6 और 2015-16, ये 10 साल के बीच में भारत में लगभग 273 मिलियन लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले। मतलब क्या है, 2005 से लेकर 2015 ऐसा द-, पकड़ेंगे हम, 10 साल के बीच में 273 मिलियन पीपल, मतलब क्या लगभग 27 करोड़ पीपल, अ, 27 करोड़ लोग पॉवर्टी लाइन से, मतलब गरीबी से बाहर निकले हैं, ऐसा ये रिपोर्ट का कहना है।
तो इस रिपोर्ट पे कहा गया है कि भारत ने इस श्रेणी में रहने वाले लोगों की संख्या में सबसे बड़ी कमी दर्ज की है। तो ऐसा ही रिपोर्ट था। अभी चलिए देखते हैं thoughts of this video. If we change nothing, nothing will change. मतलब क्या है, हम पाना बहुत कुछ चाहते हैं लेकिन खुद को, खुद के हैबिट्स को बदलना नहीं चाहते। तो खुद के हैबिट्स को बदलना बहुत ज़रूरी है, हार्ड वर्क करना ज़रूरी है। तो क्या है, सिर्फ पाना ज़रूरी नहीं है, उसके लिए उसका हार्ड वर्क करना है, उनका हमारे हैबिट चेंज करनी ज़रूरी है। काफ़ी कुछ चीज़ें जो है हमको इम्प्लीमेंट करनी ज़रूरी है, तभी हम कुछ तो भी कर सकते हैं। तो इफ़ वी चेंज नथिंग, मतलब कुछ भी हमने चेंज नहीं किया तो जो जैसे है वैसे ही हमारा रूटीन चलते आया, तो नथिंग विल चेंज. मतलब क्या, अपने आप तो कुछ चेंज होने वाला नहीं है। हमको खुद को पहले हमारे हैबिट्स, हमारे हार्ड वर्क, हमारे बाकी और भी चीज़ें जैसे टाइम मैनेजमेंट है, पॉजिटिव एटीट्यूड है, ये सब चेंज करना बहुत ज़रूरी है, तभी कुछ तो भी हम चेंज कर पाएंगे हमारे लाइफ में। With which country India has signed an agreement to expand cooperation in cyber threats? किस देश के साथ भारत ने साइबर खतरों से निपटने में सहयोग का विस्तार करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इजराइल के साथ ये साइन हो गया है एग्रीमेंट। ए करेक्ट आंसर है। भारत ने साइबर खतरों के से निपटने में सहयोग का विस्तार करने के लिए एमओयू साइन किया गया, जो किस देश के साथ? इजराइल के साथ। तो 15 जुलाई को एग्रीमेंट साइन हो गया है और किसके बीच में ये साइन हो गया एग्रीमेंट? तो इजराइल के राष्ट्रीय साइबर निदेशालय के महानिदेशक जो है, director general of Israel's national cyber directorate, जो कि यागल उन्ना है, और इजराइल में भारत के राजदूत जो संजीव सिंगला है, उनके बीच में ये हस्ताक्षर हो गए हैं एग्रीमेंट पे। ठीक है, तो भारत के एम्बेसडर जो इजराइल में है संजीव सांगला, और इजराइल का नेशनल साइबर डायरेक्टोरेट है ईगल उन्ना, उनके बीच ये 15 जुलाई को एग्रीमेंट साइन हो गया है। तो इजराइल की बात आई तो प्रधानमंत्री है बेंजामिन नेतन्याहू, राजधानी है जेरूसलेम और मुद्रा है Israeli shekel. Which is the first cricketer to violate ICC's saliva ban rule? ICC के सलाइवा बैन नियम का उल्लंघन करने वाला पहला क्रिकेटर कौन है? तो ये उनका नाम है Dom Sibley. B correct answer है। तो अभी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिए डॉम सिबली कौन से क्रिकेट टीम, कौन से देश के क्रिकेट टीम में खेलते हैं। तो ये वेस्ट इंडीज के खिलाफ इंग्लैंड की दूसरी टेस्ट सीरीज के दौरान चौथे दिन, अ, में ये हो गया है इंसिडेंट। आईसीसी के लार प्रतिबंध नियम का उल्लंघन किया गया है। तो वेस्ट इंडीज के खिलाफ इंग्लैंड की दूसरी टेस्ट सीरीज के दौरान चौथे दिन, और ये कहाँ पे खेली जा रही है? तो मैनचेस्टर में ओल्ड ट्रैफर्ड में खेली जा रही थी। तो उसी दौरान ये सलाइवा बैन रूल तोड़ा गया है। तो उन्होंने एक्चुअली गलती से मैच के दौरान गेंद पर लार लगा दी, जो आदत रहती है ना, तो उस आदत के हिसाब से उन्होंने लार लगा दी गेंद पर, जबकि उन्होंने तुरंत अंपायरों को इसके बारे में सूचित किया, खुद ही सूचित किया अंपायरों को कि ऐसा ऐसा मैंने गलती की, और उन्होंने गेंद को कीटाणु रहित करने के लिए कीटाणुनाशक का इस्तेमाल कर दिया। तो अंपायर ने भी तुरंत, अ, डिसइंफेक्ट कर दिया उस बॉल को, जिसकी वजह से मैच वापस चालू हो गई। What is the name of initiative launched to provide psychosocial support to students for their mental health and well-being? छात्रों को अपने मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के लिए मनोसामाजिक सहायता प्रदान करने के लिए शुरू की गई पहल का नाम क्या है? तो पहल का नाम है मनोदर्पण। बी करेक्ट आंसर है। तो मनोदर्पण क्या है? तो साइकोसोशल सपोर्ट देती है स्टूडेंट्स को और मेंटल हेल्थ और वेलबींग के लिए। तो ये केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने लॉन्च किया। कभी लॉन्च किया? पंद्रह जु-, ए, अ, सॉरी, इक्कीस जु-, जुलाई को, 2020 21 जुलाई को। और कहाँ लॉन्च किया? नई दिल्ली में। तो ये, ये सब अलग-अलग क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे कि ये इनिशिएटिव जो है साइकोसोशल सपोर्ट का, ये किसने लॉन्च किया? तो रमेश पोखरियाल निशंक जी ने किया। कभी लॉन्च किया, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। तो जो, जो, अ, 21 जुलाई को लॉन्च किया। और कहाँ लॉन्च किया? तो नई दिल्ली में, ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है। In which state Zoram mega food park is located? Zoram mega food park किस राज्य में स्थित है? तो मिजोरम में स्थित है। सी करेक्ट आंसर है। हाल ही में इसका लॉन्च हो गया, इनॉग्रेशन हो गया। तो ये किसने लॉन्च किया और कभी लॉन्च हो गया? तो 21 जुलाई 2020 को जोराम मेगा पा-, फूड पार्क का, अ, इनॉग्रेशन हो गया। और किसने किया? तो केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री, अ, यूनियन फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर हर, हरमी, हरसिमरत कौर है उन बादल, उन्होंने उद्घाटन किया है। इससे क्या होगा? तो ये फूड पार्क जो है लगभग 25,000 किसानों को लाभ होगा और लगभग 5,000 रोजगार, रोजगार के अवसर पैदा होंगे। तो ये का, काफ़ी अच्छा हो गया Zoram mega food park. With which country Indian naval ship conducted passage exercise on July 20, 2020? किस देश के साथ भारतीय नौसैनिक जहाजों ने 20 जुलाई 2020 को यात्रा अभ्यास किया? तो अमेरिका के साथ में ये अभ्यास किया गया है। डी करेक्ट आंसर है।
तो भारतीय नौसेना के जहाज़ों ने यूनाइटेड स्टेट्स नेवी के यूएसएस निमित्ज वाहक हड़ताल समूह के साथ एक पारित अभ्यास जिसका नाम है पैसेक्स आयोजित किया। तो ये भी क्वेश्चन हो सकता है, एक्सरसाइज का नाम क्या है तो पैसेक्स। तो अंडा और कहाँ पे किया गया ये भी क्वेश्चन हो सकता है। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के पास ये एक्सरसाइज की गई पैसेक्स जिसका नाम है, ठीक है। तो किसके बीच में? इंडियन नेवल शिप और यूनाइटेड स्टेट्स की navy's USS Nimitz carrier strike group. और हाल ही में भारतीय नौसेना ने जापानी नौसेना और फ्रांसीसी नौसेना के साथ भी समान पैसेक्स का संचालन किया था। और यूएसएस निमित्ज जो है, जो जिसके साथ अभी ये पैसेक्स एक्सरसाइज की गई, ये यूएस की अमेरिका नौसेना का सबसे बड़ा विमान वाहक है। तो USS Nimitz is the US Navy's largest aircraft carrier. तो उसके साथ में ये भारत ने एक्सरसाइज की है। तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। प्लीज़ आपको ये मैं उम्मीद करता हूँ ये पसंद आएगी, आएगी इन्फॉर्मेशन, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए आपके फ्रेंड सर्कल में, जिसकी वजह से उनको भी बेनिफिट होगा। और सब्सक्राइब करना ना भूलिए अगर अभी तक आपने किया नहीं रहेगा तो। सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस किया तो आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं, सिर्फ करंट अफेयर्स के ही नहीं तो काफ़ी अपॉइंटमेंट्स के जैसे या फिर जनरल नॉलेज के है, रीजनिंग के है, इंग्लिश के है, ऐसे अलग-अलग तरह के हमारे क्वेश्चंस और वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you very much.